मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में भारत और इंग्लैंड के बीच खेले जा रहे चौथे टेस्ट में अपना पहला टेस्ट मैच खेल रहे केटन जेनिंग्स के नाबाद पैंसठ रन और कप्तान एलिस्टर कुक के 46 की शानदार पारियों की मदद से इंग्लैंड ने मजबूत शुरुआत की है। मेहमान टीम इंग्लैंड ने भोजन काल तक एक विकेट गंवाते हुए 31 ओवर में 117 रन बना लिए हैं। जेनिंग्स के साथ जो रूट पाँच रनों पर नाबाद हैं। जेनिंग्स अपने पहले मैच में अभी तक 112 गेंदों का सामना करते हुए आठ चौके लगा चुके हैं। टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने उतरे मेहमानों ने दिन के पहले सत्र में कप्तान के रूप में अपना इकलौता विकेट गंवाया। अपने अर्धशतक की ओर बढ़ रहे कुक रवींद्र जडेजा की गेंद पर चकमा खा गए और पार्थिव पटेल ने उन्हें स्टंप किया। उनका विकेट 25 ओवर में निन्यानवे के कुल स्कोर पर गिरा। गौरतलब है कि यह मैच इस श्रृंखला का चौथा मैच है। इसमें इंग्लैंड की हालत करो या मरो जैसी है। दरअसल सीरीज के बाकी तीन मैचों में भारत दो ज़ीरो से आगे चल रहा है। इस सीरीज का पहला मैच ड्रॉ हो चुका है।